सो है गाइस, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो Prince pipe system limited. जी हाँ, इसके जो आप देखोगे भाई क्वार्टर टू के नंबर आ चुके हैं, तो चलिए फटाफट से नजर दौड़ा लेते हैं आखिरकार कैसे हैं क्वार्टर टू के नंबर। तो यहाँ पर आप देखोगे सिक्स मंथ एंडेड और जो है थ्री मंथ एंडेड देखने को मिला, जो टोटल वैल्यू दी गई है इन रुपीज़ मिलियन में दे रखी है, लेकिन मैं आपको जो है एक करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊंगा। अगर बात करें टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू की, तो यहाँ पर आप देखोगे जो टोटल इनकम अब की बार हमें होते हुए नजर आया हुआ है सिक्स हंड्रेड थर्टी नाइन करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में सिक्स हंड्रेड फाइव करोड़ का। तो प्रीवियस क्वार्टर से अब के बार आप देखोगे इनकम में अच्छी खासी तेजी देखने को मिली है, जंप देखने को मिला है। हाफ ईयर की बात करें तो वहाँ पर भी आपको जो है इनकम में अच्छा खासा जंप देखने को मिला है। अगर बात करें एक्सपेंसेस को लेकर तो यहाँ पर आप देखोगे जो टोटल एक्सपेंस रहे हैं अब के बार सिक्स हंड्रेड सेवेंटी टू करोड़ के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में five hundred fifty five hundred eighty three crore के थे। तो प्रीवियस क्वार्टर से एक्सपेंसेस में भी जंप देखने को मिला है। तो यहाँ पर आप देखोगे अब की बार जो इसका रिवेन्यू है वो इसके एक्सपेंस से कम है, तो इसका मतलब कंपनी को अब लॉस हुआ है। कितना लॉस हुआ चलिए वो भी हम देख लेते हैं। टोटल प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड की मैं बात करूं तो यहाँ पर आप देखोगे 24 करोड़ का कंपनी को लॉस हुआ है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में आप देखोगे 16 करोड़ का कंपनी को लो प्रॉफिट हुआ था। तो प्रीवियस क्वार्टर से अब की बार जो क्वार्टरली रिजल्ट है ये काफ़ी ज़्यादा ख़राब आए हैं। और वहीं बात करें हाफ ईयर बेसिस पर, तो हाफ ईयर बेसिस पर भी आपको जो है कंपनी को लॉस होती हुई नज़र आ रहे हैं। तो क्वार्टरली रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा ख़राब आए और वहीं आप देखोगे हाफ ईयर पे बात करें तो वहाँ पर भी ज़्यादा ख़राब देखने को मिले हैं। और यहाँ पर आप देखोगे ईपीएस दो रुपये अठारह पैसे नेगेटिव, प्रीवियस क्वार्टर में एक रुपये पैंतालीस पैसे पॉजिटिव था। तो ये इसके क्वार्टर टू के नंबर आए हैं, काफ़ी ज़्यादा ख़राब आते हुए नजर आए हैं, जिसका इफेक्ट हमें जो ना कल स्टॉक के प्राइस पर देखने को मिलेगा। यहाँ से आप देखो सेलिंग प्रेशर बढ़ सकता है। जी हाँ, सेलिंग प्रेशर बढ़ सकता है, जिसकी वजह से स्टॉक कल आपको गिरते हुए नजर आने वाला है। तो यहाँ पर आप देखोगे क्वार्टर जो रिजल्ट थे ना, काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन थी कि अच्छे आएंगे, बट जिस प्रकार से आए हैं उस हिसाब से अगर मैं बात करूं तो स्टॉक के अंदर भी गिरावट हो सकती है आने वाले टाइम में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो रिवेन्यू के अंदर हमें जो ना क्वार्टर वन क्वार्टर बेसिस और जो ना हाफ ईयर बेसिस और यहाँ पर आप देखोगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी गिरावट देखने को मिली है। आई होप आपके सारे डाउट क्लियर होंगे स्टॉक को लेकर। अगर फिर भी कोई भी आपके डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। And thank you for watching the video.